नमस्कार साथियों आज विश्व स्वास्थ दिवस भी है और Health for All आज का उद्देश है आज विश्व स्वास्थ दिवस का जो ठीम है वो है Health for All जब भारत जोड़ो यात्रा राजिस्थान से गुजर रही थी तो हमारे परसादी लाल मीना जी जो मंत्री हैं स्वास्थ मंत्री हैं राजिस्थान सरकार में इन्हीं के इलाके में राहुल जी ने गहलोज साब से पूछा चिरिण जीवी योजना के विशे में एक बात हो रही थी कि इसका अगला कदम क्या होगा तो मुख्यमंत्री जी ने कहा था कि Right to Health इसका अगला चरण होगा पूरे विश्व में दो ढ़ाई साल सबके कैसे गुजरे ये मुझे आपको बताने के आवशकता नहीं हर परिवार ने कुछ न कुछ खोया किसी का व्यापार, किसी के परिवार के सदस्यों की शती हुई हर सरकार ने, हर व्यक्ती ने, हर परिवार ने, हर समाज ने कोई न कोई सीख ली उस अवधी से राजिस्थान सरकार ने बड़े गर्व के साथ हम आपको बता रहे हैं सीख ली वो ये थी कि खर्च कहां करना है बजट कैसे बनाना है क्या प्राथमिक्ता होनी चाहिए राज्य की किस तरह की सेवाएं स्वास्त के छेतर में देनी चाहिए लोगों को यहाई कुछ मीटर दूर आप जाएंगे तो केंद्र सरकार की क्या प्राथमिक्ता थी वह आप को दिख जाएगा हजारों करोड का एक आलिशान कोठी बन रही है जिसमें नरेंद मोदीजी रहेंगे पार्लेमेंट बन रहा है एक वैनिटी प्राजेक्ट आपने देखा हर सरकार की अलग-अलग प्राथमिक्ता हैं कुछ सरकारों ने जैसा मैंने आपको कहा सही पार्ठ स होल है जब से चिरंजीवी योजना वहां आई है इस योजना के बारे में विस्तरित जानकारी हमारे मंत्री श्रीप परसादिलाल मीना जी बताएंगे आपको लेकिन जो भारत-जोडो यात्रा के दौरान राहुल जी से अलग-अलग लोग मिल रहे थे राजिस्थान में ख वो कदम जो है लोगों को बहुत पसंद भी आये लोगों को की जिन्दगी को एक तरह से चुआ उन कदमों मैं मेरे वरिश सही होगी परसादिलाल मीना जी से आगरह करूँगा कि इस योजना के विशय में आप से कुछ बात करें और कैसे चुप चाप से एक राजिस्थान मॉडल स्वास्त के छेतर में पूरे विश्व में प्रचलित हो रहा है यहां तक कि के स्टडीज लिखी जा इसका क्या प्रभाव पढ़ रहा है यह एक शोद्धिका विशय बन चुका है पूरे विश्व में इसलिए हम गर्व के साथ आज राजिस्थान मॉडल आपके सामने पेश करते हैं परसादिलाल मीना जी नमस्कार अभी मानने खेड़ा साथ ने जो बताया राजस्तान मॉडल के बारे में जब असोग गैलो जी पहली बार मुख्मंत्री बने उन्होंने गरीबों की पीडा को समझा जो बीपील फेमेल जील थी उसके लिए दवाईयां सुरू की और एक बहुत बड़ा मेसेज उ दूसरी वार सियम बने उन्होंने सब के लिए निसुल्क डवाईयों की ङॉझना सुरू की जिससे बहुत बड़ा व्यापक असर पूरे परदेश की जनता को नएज जीवन मिला तीसरी बार वो मुखमंत्री बने तो उन्होंने निसुल्क जाद निसुल्क दवाईयां उन्होंने शुरू की दो अक्टूबर 2011 से जो दवाईया निसुल्क शुरू की पूरे प्रदेश में सब के लिए OPD, IPD सब में निसुल्क दवाईयां तो लोगों न attempt किया हमारे BJP के साथिओं ने कहा गिए पैसा कहाँ़ चाएगा हमारे मुखमंत्री मौदे ने कहा पैसा जब मैं जादू करूँ तो पैसे की मेरे पास क्या कम ही है परदेश के लोगों को मैं निसुल्क दवाईयां निसुल्क इलाद दूँगा रतीसी वार वो सीम बने तो उन्होंने पूरी जाज, पूरी दवाईया और एक निरोगी राजस्तान का एक संकल्ब उन्होंने लिया कि राजस्तान अम निरोगी रहे, चाहे मुझे कितना ही बज़ट इसमें खर्च क्यों नहीं करना पड़े और उन्होंने सुरुआत की, चिरंजीवी, मुख्यमंत्री, चिरंजीवी, स्वास्वीमा योजना की, जिसका पूरा एक लाग पिछेतर अजार करोड लोगों के परिवारों का, पूरा प्रीमियम का पैसा भी राजी सरकार अपने खजाने से जमा कराती है ऐसा कोई प्रदेश नहीं, जो प्रीमियम का पैसा भी खजाने से जमा करा है, उनको दस लाग का भीमा भी निस्सुल की लाज भी दे, ये राजस्तान का एक मॉडल इस्टेट मुख्यमंत्री जे बनाने का काम किया, और उसके बाद परन्त कोविड आ गया, अग कोविड मे कोविड में एक भी पैसा किसी पैसेंट का खर्च नहीं हुआ, चाहे दवायाओं का हो, चाहे जाच का हो, चाहे इलाज का हो, पूरा का पूरा, चाहे इंजेक्शन 40,000 का भी क्यों नहीं आए, चाहे 20,000 का है, सब को फ्री इलाज दिया, प्राइवेट होस्पिटिल में भी रेमेडिस्य इंजेक्शन दूसरे इंजेक्शन फ्री में दिये, कि हमारे लोगों की जान बचे, उसी को देखते हैं मुख्मंत्री जी ने, दस लाग से इस साल उसको 25 लाख रुपए, अभी राहुल गांडी जी जी जब भार जोडो यात्रा में, दो सा से गुजर रहे थ जो अत्यंत गरीब थे, वी पी एल फैमेली के थे, दो रुपए उनके पास नहीं थे, उनको चिरन जी में जब उनका इलाज हुआ, जब वो राहुल जी से मिले, तो राहुल जी ने सीम गहलो जी से कहा, कि आपका नेक्स स्टेप क्या होगा, तो राहुल जी को जवाब दि इसा खर्च करें, ये राहुल जी से जो कही हुई बात, जो हमारे गोशन पत्र में जो स्वास का अधिकार दिये जाने के 2018 वाले में, स्वास का अधिकार देंगे, उसका भी अपने पूरी तरह से जनता को, जनता के लिए कानून बनाया, जनता के द्वारा बनाया, हमारे प हमारे लिए जितना कस्मीर केरल में, हमारे केरल से भी ज़्यादा, हमारे पास संसादने आजगी तारिक में, तो हम राइट टु एल देकर, लोगों के विश्वात देना चाहते हैं, कि सरकार आपके साथ खड़ी है, आपकी कोई भी गंभीर बिमारी होगी, हमने तो देखा लोगों के, जड़ाईों के खरीदने के लिए पैसे नहीं थी, जाज कराने का सवाल ही नहीं था, एक्स रे कराना बहुत बड़ी बात थी, सोनोग्राफी कराना बहुत बड़ी बात थी, और MRI तो किसी गरीब की होती नहीं थी, पैसे बालों की होती थी, आज सारी चाहे प्रदेश के हर लोगों को मिलेगा और मुझे कहते हुए खुशी है बीजेपी के टाइम जब सरकार थी चार साल पहले उनके टाइम 3% बजट खर्च वह था 3% आज हमने उसको बढ़ाकर 7% कर दिया जो देश में सबसे ज्यादा पूरे बजट का इस साथ परसेंट सबसे ज्य ऐसे स्वास्त बीमा योजना से हर आदमी को हर नागरी को अधिकार मिलाए उसका इलाज सरकारी हो जा कुरे साय निगार्स का सरकारी हो चाहे करण करिया हो सबसे बड़ा जो आज मोडल बनाया इस्टेट वो राजस्थान है हम चाहते हैं कि जब प्रदान मंतरी जी मानगर धाम गए थे तो मिल्क मंतरी जी ने उनसे निवेदन किया था कि प्रदान मंतरी जी आप इसको पूरे देश में चरिंजिवी स्वास बिमा पूरे देश के ल करेंगे पर उसका जीवन बचे हमारी मुखमंत्री जी का उद्देश है गरीब आदमी का जीवन इलाज के अभाव में वह जीवन उसका बचना चाहिए चाहिए उसके लिए सरकार किता ही पैसा खर्च करें यह हमारा संकल्ब इस भिल्क में है और विल्क से अधिकार मिल गया अधिकार बूरवक किसी भी अस्पिताल में जाकर वो इलाज करा सकता है पहले अधिकार नहीं था दवाई खरीडने के पैसे नहीं थे इस तरह का जो हम यह लाए तो यह राहुल जी की पहल पर राइट टू हैल्प बिल हमने विदान सभा से पारित करा के गवर्णर साब को भेज दिया जो ही बिल हमाँ से साइन होकर आएगा हम इसके रूल्स बना कर बहुत जल्दी इसको प्रदेश की जनता को समर्पित कर देंगे हम चाहते हैं कि राजस्तान में मिला यह अधिकार स्वास्त का अधिकार यह पूरे देश में मिलना चाहिए प्रदान बंतरी से भ पता है अगर मेरे परिवार में कोई बिमारी हो गई मेरा हिलाज सरकार कराएगी आज उसके जनों से कर दिया कर दिया प्रदेश में कुसाली आहे बेटेश के लोगों का इलाज हो यह रास्तान जैसा मोडल मेरे खाल से अभी देश में कहीं भी इसलिए आधाम ही स्कोर हमारा साथ परतैंझ जो बज़ट खर्च करें डेश में सर्वाधिक स्वार्दी भजट खर्च कर में अवाला राजस्तान हमारा प्रदेश है फ्लिए आप सब लोगों से यह हैं धे पूरे डेश में लागवओ ओ मोडल एक तो सारे लोगों को अधिकार मिले हमारे मुख्मंतर जी की अच्छा है रावल गांदी की अच्छा है गरीबों का इलाज हो गरीबों की साहता हो इसलिए इस बिल को लेकर हम आए कोई विरोध नहीं, बिल का कोई विरोध नहीं है, बिल का एक भी कहीं कोई विरोध नहीं है, विरोध प्राइवेट अरे डॉक्टर्स का है, प्राइवेट डॉक्टर्स को कह दिया, जो चिरंजी वे हमारे काम कर रहे हैं, तीन साल से चिरंजी योजनार एक अज़ार उस्प सबसे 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 ज़्यादा है तो रास्तान में सबसे ज़्यादा सबसे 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 ज़्यादा करेंगे बड़े ऑस्पिटिल जिनको एक सरकार के पाद संसाधन है फर जिले मेडिकल को जीचरा और रास्तान में बारा सरकार नहीं दिया वहा वह भी अमारी स्टेट से मेडीकल को लिस खुर रहे हर जले मेन में नर्जिंट खुर थे है इतने संसाध honesty हमारे पास संसाध में हमBC मुद नहीं करें उनकी मर्जी लिए करें नहीं कि अंप करें कर से ढ़िए ओड़ cotton कि कि इस वाल अगर ने का सवाल है किसी पीडित की जियान को बचाने का काम है सरकार का सरकार जंता की ए जंता के दूआरा चुनी जाती है जंता के लिए काम करती है कोई केंजर सरकार गिरेया नहीं किरे पर पर्रणान मंत्री जी को मुक्र मंत्री जी निवेदन कीया कंग्रेस ने जो कमिटमेंट कीया करने का पूरा हमने वाइदा निभाया है जनता के साथ जो वाइदे किये उन सब को हमने पूरा किया है अब प्रथम चरण में हमने बताया ना सरकारी ऑस्पिटील पचास बेट से ऊपर वाले ऑस्पिटील और हमारे डेजिनेटेड जो ऑस्पिटील है जिनको सरकार को फ्रीलेंड दिया है या कम कोश्ट पर लंड दिया वो अस्पिटालों को उनकी सर्थ के अंसर्थ करना पड़ा तो हम रूल्स बनाएंगे आप देखना रूलस ऐसे बनाएंगे जो सब प्राइवेट ऑस्पिटील को भी मंजूर होंगे स्वते ही चलकर आएंगे जैसे एक अज्जार होस्पिटिल आज चिरिंजी योजना में काम कर रहे हैं हमसे उना सरकार ने उनसे कोई कनूने भी नहीं किया है स्वते जुड़े हैं वेचे हमारे रूर्स बनने के बाद आप देखा सारे अस्पताल जो प्राइविट आज़ विरोद कर रहे हैं सारे के सारे अस्पताल बहुत जल्दी इस योजना से जुड़े हैं कोई डक्ट्रों के भी इतमे हैं डबल वैचो द्रव निवारने के बाद भी निवाते विए उन्हों ने कहा लक्ष्मन जी को संजीव नी बचा सकती है इसलिए चिकिस्य का तो धर मैं किसी भी पीरित आदमी का एक्सिडेंट वाले का किसी का कोई नुकसान हो जाए उसका इलाज करना चाहिए किसे का धर्म है वह अपने धर्म की पहचान करेंगे स्वते जुड़ेंगे प्रदेश के लोगों के लिए जुड़ेंगे वह भी प्रदेश में हैं हम रूल्स बनाएंगे उनकी जो विरोध है उनसी जो का ध्यान रखेंगे उनसी जो को हम करने की पूरी कोशिज करेंगे जिसे वो उनको भी डॉक्टर का भी ही तो जनता का भी ही तो और सरकार जो चाहती है वो काम भी निश्यत रूप से हूँ जैसा जैसा मैंने बिकरांजी बताया कि इसको हम नहीं पूरा विश्व राजिस्तान मौडल बोल रहा है तो जिसको वम राजिस्तान मौडल बोल रहे हैं जाहर सी बात है कि अलग-लग राजियों में इसकी स्टडी की जा रही है कुछ ऐसी योजनाये हैं 36 गड़ की जो 36 गड़ को एक model state बनाती है वहां की योजनाये जाहिर है कि राजिस्थान भी देख रहा है हिमाचल भी देख रहा है तो इस तरह से एक की दुसरे की जो अच्छी योजनाये होती है उसको हम बिल्कुल ग्रेंड करेंगे और आपने बाकी राजियों में भी लागू करने की कोशिश करेंगे उन राजियों की जो स्थानिये परिस्थितियां हैं उनको नजर में रखते वे उस तरीके से टेलर की जाती है योजनाय लेकिन जैसा कि वंत्री जी ने बताया कि घेरने की बात नहीं है किसी सरकार को या केंद्र सरकार को लेकिन उनसे आग्रह है कि कोविड में जिस तरह का अनुभव पूरे देश को हुआ ऑक्सिजन के लिए लोग बड़ी परिशानी महसूस कर रहे थे स्वास सेवाओं पर एक बहुत ही साकारात्मक कदम उठाया है वो केंद्र सरकार को भी अपनी प्रात्मिकता है मुझे लगता है बदलनी चाहिए है आपको किसी ने फिड़ गलत दिया है सी एसी पी हैसी आप देखेंगे डिस्टिक लेवल के ऐस्पिल देखेंगे इस कारिकाले में विपनतर जी कारिकाल में साओ ऐसा कोई जिला नहीं जिसमें दो से तीन डिस्टिक इस ऐस्पिल सब्सक्राइब करें किसी का भी पैसा जाच में नहीं लगे दवाई में जो दवाई अगर ऊस्टिल नहीं मिलती है तो वहां के इंशार की डूटिए उसको खरीद के देंगे एक भी जाच है 40,000 की जाच भी आख कोंटेक्ट बेस पर हमने में एमेई कर रहें सारी जाच फ्री करा रहे हैं कोई कहने वाला नहीं मेरी जाच हम पैसे लगा हो सरकारी ऑस्पिटिल में एक भी जाच ऐसी नहीं जो फ्री नहीं हो दो रही है यह हम्आरी डूटी है हम अभी जब तर संसाधन नहीं है हम प्राइवेट से कॉंटेक्ट करके उनके कॉंटेक्ट लेवल पर कर रहे हैं बढ़ाने का सब दिश्टिक ऑस्पिटिल में बहुत जल्दी सीटी स्केन संसाधन बनाएंगे जब कानून बनाया है तो उसको लागू करने की जिम्मेदारी की सरकार की होती है कहीं भी पूरे हमने 15-15 लाग रुपे सब को एडवांस दी हैं जो ही हैं आपके पैसे समाब तो आप रियंबर्स कर लें पैसे फिर वापस देंगे सरकार की और से संसाधन किया पैसे की कोई अभाव नहीं उसके बार नहींटो कोई दवाई कंपड़े गी ना कोई आज 800 दवाई फ्री हमारे हमने 400 त 토 cause ऑना सुरू की थी आज 800 तरा की डवाई फडिये जार फ्री है कोई कहने वाला नहीं सरकार ससरी डवाई फ्री सारी जाजप्री ये सरकार की डूटी है देखने का हमारे उस्पितिल के इंचार की डूटी है सब को पैसा दे रहा है पैसे कोई कमी नहीं तो हम ये संतुष नहीं चीज से दूर करें लिए दॉक्टर्स की मांग यह थी बिल वापस ले तो सरकार ने कह दिया बिल हम किसी कीमत पर वापस नहीं लेंगे आपकी कोई बात है वँ हम बिल में करेंगे ना उसको वापस लेंगे अगर कोई बात ये तो आपकी डाल दए वह बात में तयार होगे तह उंको परती है अगर ओप्र पचास बेड़ नीचे से साओ इसमें सामिल नहीं करें तो नहीं करेंगे हम परवेंड ऐस्पितिल जो आएंag प्राइवेट हो सरकारी हो हमारे लोगों का हिलाज होना चाहिए हमारा उद्देश ही है जब हमारे रूल्स बनेंगे उनके मुताबिक होंगे निश्यत रूप से सब प्राइवेट होस्पिल पहले भी जुड़े होगे आगे जुड़ेंगे पचास से नीचे वाले ये कहते हम इसे जुड़ नहीं पाएंगे हम कब कहते हैं आप जुड़िये आपको सूट करें तो जुड़ना जब रूल्स बने तब नहीं तो हम कोई वो थोड़ी हमारे संसारनल सरकार करेंगी है हां मिल जाएक छूटूँगे 50 की कहँएं है पचास से नीचे वाले नहीं जोड़ेंगे पचास से नीचे वालों की deemand 30 स्वे जीटेशन किया उसमें किम को इसी मेने इसी मेने अपनो मैंने एक Speed करद रा लाईएंगे लाइएंगे करते हैं पर दिखान की बात अलग है यह मानुता का काम है तो मानुता का का काम किया है हमारे इलेक्षिन का मैनिफेस्टों में था उसको पूरा किया है है मैनिफेस्टों के 99 जो वाएदे थे हमने कंप्लीट किया है कोई एचा वाएदा नहीं मैनिफेस्टों इसको विले टूरिस्ट अकर एक्सिदेन रास्थान में होता है उसको एक्सिडेंट का इलाज भी करेंगे और उस इलाज का पैसा सरकार वहन करेंगे गलत खबर है किसी ने गलत खबर चलाई है आपको अभी 2000 डोक्टर भरती करें हमारी एक भी CSC PSC नहीं है जाए डोक्टर नहीं हो सारे 100% CSC PSC डोक्टर हमारे 100% अभी सब सेंटर हमने एक अज़्जार खोले सब देखाया हमें यूटीब भरती कर रहे हैं अभी 2000 डोक्टर एक भी CSC PSC रास्तान वैसी नहीं बता सकते वहावर डोक्टर नहीं हो एक भी मैं एक ही कहना हूं और साथ ही ये चुनोती भी है ये तो मंत्री जी नहीं बोलना चाहते होंगे पडोस का राज्य है गुजरात ये चुनोती देते हैं कि महां क्या थोड़ा स्टडी मैंने भी किया है इसके कितने ऐसे पीएचसी जैं जिसमें डॉक्टर नहीं है ये खुद बता देनी तो हम एक दिन प्रेसवारता करके उसका भी पॉल खोलते हैं इसलिए लोग जो गुजरात मॉडल गुजरात मॉडल लेकर घूमते हैं न इन्हें एक दिन उनकी पॉल खोलनी हमें आविशक है हम लोग चु कैसे राजिस्टान में इलाज करने अब गुजरात के लोग आ रहे हैं यह स्थिती है राजिस्टान मॉडल की और ये फर्क है राजिस्टान मॉडल और गुजरात मॉडल मेरा कातिल ही मेरा मुंसिफ है क्या मेरे हक में फैसला देगा अब आप लोग आप अझायर हो जाओए जाओड जाओड से किसी बीदिन उताड़ी हे जाओगे हो आप लॉट किना पी ज़ुरी औ ग değişक्शिशनर इस दिशिबाड ब लॉट भी इनरें दुब्रूश सेंटेंच बॉट्टेंब य। नेरिब और मुदेंट सब्सक्रेश्ट करें वह जए पर के जिए आणीम बालों पालोंग जैसे वाइट पाइट ओिए इन पार निल्वेंग्रम काई फट्ट आड़ोंगेट अ एंट इन पार सब्सक्राइब यार गार मनें पार आट जाख जड़ प्लेद बीद आट तोडेध रगले लाव और तो उस चिठी की कॉपी उन्होंने प्रधार मंत्री को भेजी जैशंकर जी को भेजी जड़ा वह चेक कर लिजे उम्मीद भेजी होगी नहीं होगी तो हम भेज देते हैं उनको फिर बोलें की जड़ा भी क्या हो रहा है यह चिठी लिखकर उसको सारवजनिक करना बड़ा आपमान कर रहे हैं साथ देश का यह तो हम लोग इस बात में और इस डिबेट में कॉंग्रेस पार्टी अपने आपको दूर रखती है हमारे मुद्दे बड़े स्वष्ट हैं उन मुद्दों पर हमें जवाब इस सरकार से चाहिए हमारी मांग है जेपीसी की मांग हम अदानी मुद्दे पर से ध्यान हटाने की किसी भी कोशिश का हिस्सा नहीं रहेंगे पर सब्सक्राइबाब इस भी किसी भी किसी भी किसी अज़ किसी वह रुट पर सब्सक्राइब अधिए you've seen how industries were pushed out of a particular state pushed into a particular state just before elections we've seen how this government is actively destroying the federal structure of this country and any such attempt will be fought with तो ब्हुरम्माट प्र्वाद सब्स्याइन प्रभ्माट। बिल्ट अन्देन फिल्ट दिटेए लुट थीर्थ ल्ट मेड्माट इसलिए का इंदेन ज्टी अर्वेल्टस वेक्ट्था एक नरयतिखिय। तक्यो श्यू